लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को दबाए लॉकडाउन के दौरान कई पुरानी बॉलिवुड फिल्मों की थ्रोबैक तस्वीरे सोशल मीडिया पर वायल हो रही है हाल ही में निर्माता सुनीता गवारिकर ने अपने सोशल मीडिया पर स्वदेश की कुछ तस्वीरें शेयर की है आशुतोष गवारिकर निर्दिशित फिल्म स्वदेश 2004 में आई थी और लोगों के दिलों में घर बना लिया था इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि शाहरोग खान ने एक गाव में फिल्म की शूटिंग की थी फिल्म में शाहरोग खान ने नासा इंजीनियर का किरदार निभाया था जो अमेरिका से भारत आता है और फिर यहां की मिटी उसे वापस नहीं जाने देती इस फिल्म को आज तक शाहरोग की बेहतरीन अभिने के लिए याद किया जाता है इंत्रो बैक तस्वीरों ने सारे पुराने पलों को ताजा कर दिया है फिल्म से तस्वीरे सुनीता गवारिकर ने अपने इंस्टाग्राम पर शेयर की है और कैप्शन लिखा 2003-04 स्वादेश पूरे हुए 15 साल शाहरोग खान और गायेती जोशी अभिनीत फिल्म स्वादेश को रिलीज हुए 15 साल पूरे हो चके है इस फिल्म को आज बेहतरीन कहानी और शांदार अभिने के लिए जाना जाता है देश भक्ती का भावले यह फिल्म लोगों की इमोशनल तार को छू गई खासकर मोहन भारगव के किरदार में शाहरोग के सभे हुए अभिने की आज भी तारीव की जाती है स्वादेश फिल्म नहीं रही थी हिट अप तादे 17 दिसंबर 2004 में रिलीज यह फिल्म बॉक्स आफिस पर हिट नहीं रही थी हालाकि शाहरोग खान ने बेस टेक्टर का अवाड हासिल किया था स्वादेश आज भी लोगों की याद करते हैं आशुतोष गवारिकर कहते हैं स्वादेश की रिलीज के वक्त मुझे जो दुख हुआ था वो पिछले 15 सालों में पूरी तरह से खत्म हो चुका है क्योंकि इन 15 सालों में लोग जब भी मुझसे मिलते हैं तो स्वादेश की बात जरूर करते हैं फिल्म उस वक्त बॉक्स ऑफिस पर नहीं चली चाहे जो भी कारण रहा हो लेकिन मुझे कुशी है कि लोग आज भी उसकी बातें करते हैं उसे याद करते हैं स्वादेश फिर से रिलीज निर्देशक ने आगे मुस्कुराते हुए कहा मैं सोचता हूँ कि आज के समय में मुझे स्वादेश कुछ जगों पर फिर से रिलीज करनी चाहिए स्वादेश स्वादेश फ्लॉप होगी शाहरोख ने स्क्रिप्ट पढ़ते ही इस बारे में आशुतोष से कहा था पर विश्वास था उन्होंने शाहरोख के साथ ये फिल्म इसलिए की क्योंकि ये उनके पिता का सपना था बता दे, शाहरोख खान स्वादेश के बदले आशुतोष के साथ जोधा अकबर करना चाहता थे स्वदेश नासा में शूटिंग ये पहली भारतीय फिल्म थी जिसमें नासा रिसर्च सेंटर के अंदर फिल्म आए गए द्रिश्य दिखाए गए हैं फिल्म एक किनार आई साइंटिस्ट शाहरोख खान की घर वापसी की कहानी थी